नमस्कार दोस्तों, Technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और आज मैं लाया हूं OnePlus और Realme Narzo company के दो बेहतरीन 5G smartphone, जिसमें पहला स्मार्टफोन OnePlus company की Nord series का OnePlus Nord CE 4 Lite 5G और दूसरा हमारे पास Realme Narzo 70 series का 70 Pro 5G। तो आज हम करेंगे इन दोनों की unboxing और कंपैरिजन एक साथ और देखेंगे कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए रहेगा सबसे बेस्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों स्मार्टफोन के प्राइस को जान लेते हैं। तो ये दोनों हैं हमारे पास eight G B one twenty eight G B variant. OnePlus Nord C four Lite five G आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मिलेगा। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो आपको थाउजेंड रुपीज़ तक का डिस्काउंट भी इस पर मिल सकता है। वहीं पर जो Narzo 70 Pro है, पिछले हफ्ते तक अगर आपने इसे परचेज किया हो दोस्तों तो कंपनी इस पर बहुत बड़ा ऑफर दे रही थी दोस्तों, वो भी चार हज़ार रुपये का डिस्काउंट। लेकिन अभी इनकी यूनिट जैसे ही शॉर्ट हुई तो इन्होंने प्राइस को थोड़ा बढ़ा दिया है। अभी भी आपको दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है। नॉर्मली इसकी प्राइस भी उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है, लेकिन अभी अमेजन आपको इस पर दो हज़ार रुपये का कूपन दे रहा है, पहले चार हज़ार रुपये का दे रहा था। बाकी बॉक्स पैकिंग को देखें तो अलग-अलग कलर के बॉक्स आते हैं, लेकिन मोबाइल का डिजाइन नहीं दिखाते हैं। बैक साइड में कुछ हाईलाइट फीचर्स को मेंशन किया हुआ है, इन्हें मैं वीडियो में आपको आगे बताऊंगा। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। तो OnePlus से शुरुआत करेंगे। एक मिनी बॉक्स ब्लैक कलर का जिस पर OnePlus का लोगो। इस बॉक्स के अंदर देखें क्या-क्या मिलता है। तो दोस्तों एक मिलेगी SIM ejector pin, quick start guide, user manual, warranty card और काफी सारे कार्ड्स दिए गए हैं। ये मेंबरशिप कार्ड भी आपको इसके साथ मिल जाता है। बाकी आपको मिलेगा इसके बाद स्मार्टफोन। इसे फिलहाल साइड रख के अंदर देखते हैं। बॉक्स कंटेंट में मिल रहा है आपको एक बहुत ही बड़े साइज का हैवी चार्जर अडोप्टर जो है 80 वोट का सुपर वोक, जो कि मोबाइल को काफी फास्ट चार्ज करेगा। इसके बाद जो यूएसबी केबल मिलती है वो भी सुपर वोक वाली है दोस्तों, रेड कलर की, type A to type C, length और क्वालिटी काफी बढ़िया है केबल की। आते हैं Narzo 70 Pro पर, तो यहाँ भी एक मिनी बॉक्स बारकोड दिया गया है इस पर, तो इसे स्कैन करोगे नार्जो क्लब को ज्वाइन कर लोगे, 6 मंथ की वारंटी एक्सटेंड हो जाएगी। तो ये भी बढ़िया काम किया है रियलमी कंपनी ने। सिम इसके अंदर SIM ejector pin, quick start guide, user manual, cover दोनों के साथ मिल जाता है। मैं यहाँ पर भूल गया था OnePlus का कवर आपको दिखाना, तो अब देखिए दोस्तों ये है दोनों स्मार्टफोन के कवर, सिलिकॉन के हैं, काफी सॉफ्ट है दोस्तों, लेकिन अगर दूसरे कलर में मिल जाते तो बढ़िया रहता, क्योंकि ये जो कवर होते हैं काफी जल्दी येलो कलर के हो जाते हैं। इसके बाद स्मार्टफोन साइड रख के यहाँ भी आपको एक बड़े साइज का चार्जर अडेप्टर नजर आएगा, लेकिन यहाँ मिल रहा है दोस्तों 67 वोल्ट का सुपर वोक चार्जर अडेप्टर। ये भी मोबाइल को काफी फास्ट चार्ज करता है। यूएसबी केबल आपको इसकी मिलेगी type A to type C, और ये केबल भी काफी बढ़िया क्वालिटी की है दोस्तों। दोनों का कंपेयर करें तो देख सकते हैं सेम केबल है दोस्तों, काफी मोटी, बस ये रेड कलर की है और ये व्हाइट कलर की है।
और अब आते हैं दोनों स्मार्टफोन पर। पावर दोनों की मैंने एक साथ ऑन की हुई है दोस्तों, देखते हैं किसका पावर जल्दी ऑन होता है। इन एंड फील दोनों ही स्मार्टफोन हाथ में बहुत ही कंफर्टेबल, स्लिम है, लाइट वेट है, साइज ज़्यादा बड़ा नहीं है, अच्छे से आप कैरी कर सकते हैं दोनों स्मार्टफोन को। नहीं तो आजकल आपने देखे होंगे काफ़ी बड़े बड़े साइज के स्मार्टफोन आते हैं। यहाँ पर वन प्लस हार गया दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा टाइम ले रहा है दोस्तों ये ऑन होने में, जबकि narzo 70 pro बहुत ही फास्ट ऑन हो गया है। साइज देखिए दोनों स्मार्टफोन का बिल्कुल सेम टू सेम है। दोनों स्मार्टफोन के बैक साइड का लुक देखिए, काफी कमाल के बैक पैनल मिल जाते हैं आपको दोनों स्मार्टफोन के, बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल जहां लाइट का काफी बढ़िया रिफ्लेक्शन आपको देखने को मिलेगा। यहां पर डुअल टोन फिनिशिंग, ऊपर है ग्लोसी फिनिशिंग, नीचे हल्की मैट टाइप की फिनिशिंग दी गई है। यहां वन प्लस और यहां नार्जो का लोगो देखने को मिलता है। वहीं पर जो कैमरा मॉड्यूल है दोनों स्मार्टफोन के काफी अलग है दोस्तों। यहाँ पर पर्सनली मुझे वन प्लस का कैमरा मॉड्यूल ज्यादा बढ़िया लग रहा है realme narzo 70 pro के मुकाबले। यहाँ एक बड़ा सा सर्कल चिपका दिया है दोस्तों, जिसके अंदर कैमरा लेंस फिट है और ये काफी ज्यादा उठा हुआ है। और यहाँ दो बराबर साइज के लेंस और ये लेंस भी उठे हुए हैं, कवर की जरूरत पड़ेगी नहीं तो लेंस पर स्क्रैचेस आ सकते हैं। अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के कैमरा की। तो दोस्तों दोनों ही smartphone main primary camera 50 megapixel के दे रहे हैं, वहीं 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर कैमरा और यहाँ 2 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर कैमरा दिया गया है। तीसरा जो कैमरा है दोस्तों वो है अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा जो है 8 मेगापिक्सल का। तो रियलमी कंपनी ने ये बढ़िया किया कि अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी दे दिया। बाकी फ्रंट में तो दोनों ही स्मार्टफोन पंचोल के अंदर दे रहे हैं 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। दोनों स्मार्टफोन बॉक्सी टाइप के हैं, चारों कॉर्नर है राउंडेड और साइड फ्रेम बिल्कुल फ्लैट मिलेगा, जहां राइट साइड में है पावर ऑन की, वॉल्यूम रॉकर्स और फिंगरप्रिंट सेंसर इन डिस्प्ले मिलेगा। इसके अलावा ऊपर की side secondary mic noise cancellation के लिए नार्जो दे रहा है। बाकी दोनों में आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि ऊपर भी स्पीकर नीचे भी स्पीकर दिए गए हैं। रियलमी का 3.5 mm का ऑडियो जैक ऊपर दिया गया है। लेफ्ट साइड में वन प्लस की सिम ट्रे और बॉटम में रियलमी की सिम ट्रे नजर आ रही है और वन प्लस का जो 3.5 mm का ऑडियो जैक है वो नीचे की साइड। बाकी दोनों में प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर्स दिए गए हैं। दोनों स्मार्टफोन को तो हमने ऑलरेडी बूट करके रखा हुआ है। एज और बेजल्स पहले देख लीजिए दोनों स्मार्टफोन के। कॉर्नर ऊपर से पतले हैं, हल्के चिन ज़्यादा छोड़ दिया है। वैसे अच्छी लग रही है दोस्तों, इतनी ज़्यादा भी नहीं है, काफ़ी हद तक कम किया गया है। वन प्लस की ब्राइटनेस को हम 100% कर देते हैं, यहाँ तो ऑलरेडी ब्राइटनेस 100% हो रखी है। तो डिस्प्ले के जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस है, वो काफ़ी ज़्यादा आपको मिल जाती है। 2100 निट्स की पीक ब्राइटनेस वन प्लस में, 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस नार्जो में मिलती है। इसके अलावा आपको यहाँ पर आइकन नजर आ रहे होंगे। जैसे ही हम स्क्रॉल अप करते हैं तो फोन में मौजूद सारे के सारे एप्लीकेशन भी नजर आ जाते हैं। काफी हद तक दोनों कंपनियों ने क्लीन यूआई रखने की कोशिश की है दोस्तों। फालतू प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन या गेम्स अनवांटेड ब्लोटवेयर एप्लीकेशन को कोई भी जगह नहीं दी है दोनों कंपनियों ने। टच दोनों के स्मूथ और फास्ट मिल रहे हैं, 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आते हैं दोनों स्मार्टफोन। अब बात करें दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले की, तो सेम डिस्प्ले साइज है दोनों स्मार्टफोन का, 6.67 इंच की full H D plus AMOLED display मिल रही है दोनों में। एस्पेक्ट रेशो है twenty two nine, screen resolution ten eighteen to two thousand four hundred pixel, pixel density three ninety five P P I की मिलती है। एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट भी मिल रहा है narzo 70 pro में। इसके अलावा हाइट भी बिल्कुल सेम है दोनों स्मार्टफोन की, 162.9 मिलीमीटर, 162.95 मिलीमीटर। थिकनेस में थोड़ा अंतर, 8.1 mm की थिकनेस वन प्लस में, नार्जो में 7.97 मिलीमीटर की थिकनेस। बैटरी का भी अंतर है दोस्तों, 5500 mAh की बैटरी मिलती है वन प्लस में, 5000 mAh की बैटरी मिलती है नार्जो में। जबकि दोस्तों वेट में देख सकते हैं वन प्लस फिर भी लाइट वेट है दोस्तों, 191 ग्राम है इसका वेट, जबकि इस पर ज़्यादा एमएच की बैटरी लगी है और, और नार्जो का वेट है 195 ग्राम। अब हम दोस्तों दोनों स्मार्टफोन की सेटिंग पे नजर डालेंगे। शुरुआत वन प्लस से करते हैं। इसकी सेटिंग का इंटरफेस कुछ ऐसा आपके सामने खुलेगा जहां सारे ऑप्शन हमें नजर आ रहे हैं। हमें जाना है अबाउट डिवाइस के अंदर, जहां फोन से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। Device name, model name mention किया गया है। वन प्लस का जो ऑक्सीजन ओएस है उसका वर्जन है 14.0 और यहां पर जो प्रोसेसर आपको इसमें मिल रहा है वो है 2.2 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर और चिपसेट क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का दिया गया है, जो बेस्ड है 6 एन एम के फैब्रिकेशन पर। एड्रीनो 619 के ग्राफिक आपको इस फोन में मिल जाते हैं। Eight G B RAM L P D D R four X की कैमरा डिटेल्स को मेंशन किया है। Storage type U F S two point two, expandable memory को 2 टेराबाइट तक फोन में बढ़ाया जा सकता है। एंड्रॉइड वर्जन 14 मिल रहा है, दो मेजर अपडेट भी मिलेंगे आपको 15 16 के और 3 साल का सिक्योरिटी अपडेट भी मिल जाएगा। वहीं पर जो narzo 70 pro है इसकी भी सेटिंग को ओपन करें तो यहाँ इंटरफेस कुछ ऐसा, जहां नीचे अबाउट फोन सेक्शन जिसे ओपन करते रियलमी यूआई वर्जन 5.0 दिया गया है। इसमें device name, model name mention है, वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज यहाँ भी मिल रहा है और दोस्तों स्टोरेज टाइप यूएफएस 2.2। बात करें प्रोसेसर की तो 2.6 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलेगा आपको इस फोन में और मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 का चिपसेट ये भी बेस्ड है सिक्स एन एम के फैब्रिकेशन पर। माली जी सिक्सटी एट के ग्राफिक दिए गए हैं। बैटरी डिटेल्स को और कैमरा डिटेल्स यहाँ भी मेंशन किए हुए हैं। रैम एट जी बी मिलेगी आपको यहाँ पर भी, L P D D R four X वाली, एंड्रॉइड 14 के साथ मिल रहा है ये स्मार्टफोन। 15 16 के अपडेट भी मिलेंगे, 3 साल का सिक्योरिटी अपडेट भी यहाँ मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आप दोनों स्मार्टफोन के जो कैमरा हैं इन पे नज़र डालते हैं, कुछ ऑब्जेक्ट यहाँ पर रखते हैं जिससे हमें और बेटर कैमरा नज़र आए। तो ये देखिए दोस्तों, दोनों स्मार्टफोन के जो रियर कैमरा है बहुत ही बढ़िया मिल जाते हैं। कलर का थोड़ा अंतर नजर आ रहा है, यहाँ पर ज़्यादा ग्रीन टाइप का दिख रहा है, यहाँ थोड़ा सा कलर चेंज हो गया दोस्तों वन प्लस में। इसके अलावा दोस्तों जूमिंग जो सपोर्ट है वो आपको मिलेगा दोनों स्मार्टफोन में। यहाँ वन प्लस टेन एक्स और ट्वेंटी एक्स का जूम सपोर्ट 70 प्रो में दिया गया है और 70 प्रो के फुल जूम होने के बाद भी कलर फेड नहीं होते दोस्तों ट्वेंटी एक्स जूम में भी, तो बढ़िया जूम है वैसे नार्जो का भी दोस्तों। इसके अलावा वीडियो मोड में चेक करें तो दोनों स्मार्टफोन से आप कर पाओगे वीडियो शूट, लेकिन यहाँ तो फुल एचडी और एचडी में वीडियो शूट कर पाओगे वन प्लस से, और सिक्सटी एफपीएस का सपोर्ट तक नहीं मिल रहा, जबकि narzo 70 pro में आपको फुल एचडी और 4K का सपोर्ट भी मिल जाता है, प्लस टेन एटी में सिक्सटी एफपीएस का सपोर्ट भी मिल रहा है। तो ज़्यादा बढ़िया कैमरा फीचर्स तो आपको नार्जो के ही मिल रहे हैं। Street night mode, pro mode तो दोनों ही स्मार्टफोन में मिल रहे हैं। मोड सेटिंग में चेक करें तो काफ़ी सारे अदर फीचर्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप स्क्रीन में देख सकते हैं टाइम लैप्स हुआ, slow motion, dual view video mode, ये सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। फ्रंट कैमरा दोनों स्मार्टफोन के बिल्कुल सेम सिक्सटीन मेगापिक्सल के हैं। और ये देखिए दोस्तों, पर्सनली मुझे ज़्यादा बढ़िया तो कलर वन प्लस का दे रहा है दोस्तों फ्रंट कैमरा में, जबकि वो रियलमी का ये पोर्ट्रेट मोड में हो रखा है, आप देखते हैं। फिर भी नार्जो के मुकाबले तो वन प्लस का फ्रंट कैमरा ज़्यादा बेटर लग रहा है। अपनी अपनी पसंद होती है, आप कमेंट बॉक्स में बताइए इन दोनों में से आपको किसका फ्रंट कैमरा ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। तो ओवरऑल देखा जाए तो दोनों ही स्मार्टफोन अपनी अपनी विशेष खूबियों के साथ आ रहे हैं, लेकिन बात आती है हमें कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी की पसंद मैटर करती है। अगर आपको पसंद आ रहा हो वन प्लस का स्मार्टफोन या फिर पहले से यूज़ कर रहे हैं वन प्लस को, तो ऑब्वियसली आपको यही पसंद आएगा। नार्जो यूज़ किया है तो नार्जो ही आपको पसंद आएगा। देखा जाए तो दोस्तों रियलमी मुझे पर्सनली ज़्यादा बढ़िया लग रहा है दोस्तों। अगर ये स्मार्टफोन फिर से चार हज़ार रुपये के डिस्काउंट के साथ आ जाए तो ये वन प्लस तो साइड कर देना चाहिए, इसे की इसे ही परचेज करना चाहिए। वैसे देखा जाए तो अठारह हज़ार रुपये में भी ये स्मार्टफोन बुरा नहीं है। वैसे प्रोसेसर भी आपको ठीक ठाक ही मिल रहा है, बाकी full H D plus AMOLED display इसमें मिल रही है, सड़सठ वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल रहा है, कैमरा में ultra wide angle camera, sorry मैं बताना भूल गया दोस्तों, ये रियर कैमरा देखिए, जूम इन के साथ साथ जूम आउट भी इसमें कर सकते हैं। ये देखिए कितना और एरिया इसने कैप्चर कर लिया। तो पर्सनली मैं यहाँ पर 70 प्रो को ज़्यादा बेस्ट मान रहा हूँ, क्योंकि ये अठारह हज़ार रुपये का मिल रहा है और ये बीस हज़ार रुपये का मिल रहा है। बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए दोस्तों, आपको इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बढ़िया लगा, कौन सा आप परचेज करना चाहोगे। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी।